Chernobyl nuclear disaster इस दुनिया का सबसे बड़ा nuclear accident था, जो कि 26 अप्रैल 1986 को Ukraine में प्रिप्यात शहर के नज़दीक हुआ था। इस Accident को इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने आईएनईएस स्केल पे सेवेंथ लेवल असाइन किया था। आईएनईएस या international nuclear and radiological event scale पे nuclear disaster की इंटेंसिटी को नापा जाता है, जैसे कि रिक्टर स्केल पे अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को नापा जाता है। Chernobyl में रिएक्टर डिज़ाइन में गड़बड़ और प्लांट ऑपरेटर्स की गलती के कारण रिएक्टर एक्सप्लोडेड। इस एक्सप्लोजन में दो इंजीनियर्स मारे गए और दो हैड सिवियर बर्न्स। एक्सप्लोजन और ओपन फायर के कारण रेडियो एक्टिव मटेरियल प्लांट के सराउंडिंग एरियाज में फैल गया। प्लांट के अराउंड 30 किलोमीटर का एक एक्सक्लूजन जोन बनाया गया और करीब 120 हजार लोगों को इवैक्यूएट किया गया। इमीडिएट इमरजेंसी रिस्पांस के दौरान दो वर्कर्स को हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, जिसमें से 134 वर्कर्स के लक्षण एक्यूट रेडिएशन सिंड्रोम के थे। इनमें से 28 वर्कर तीन महीने में ही चल बसे। आसपास के एरिया में भी रेडिएशन के कारण थायराइड कैंसर के होने का खतरा लॉन्ग टर्म तक बना रहा। इनिशियल इमरजेंसी रिस्पांस और इन्वायरमेंट डीकॉन्टेमिनेशन में पाँच लाख लोगों की जरूरत पड़ी, जिसका खर्चा करीब 18 बिलियन रूबल्स या करीब 70 बिलियन यूएस डॉलर्स था। ऐसे हादसे को कभी Ukraine दोहराना नहीं चाहेगी, लेकिन अभी Ukraine Russia War के कारण एक नए nuclear plant पे खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। ये है Zaporizhzhia nuclear पावर स्टेशन, जो सदर्न Ukraine में है। Zaporizhzhia प्लांट सोवियत यूनियन के द्वारा 1980s में बनाया गया था। इसमें छह वाटर कूल्ड रिएक्टर्स हैं और इस प्लांट का एरिया करीब 1.3 स्क्वायर किलोमीटर है। ये प्लांट नीपर रिवर के किनारे एनरहोदार टाउन के करीब स्थित है। यह Europe का सबसे बड़ा nuclear plant है और इसकी क्षमता है 5700 मेगावाट की और वॉर के पहले यह Ukraine की 20 प्रतिशत बिजली सप्लाई करता था। लेकिन मार्च 2022 के बाद रशियन फोर्सेस ने इस प्लांट पर कब्जा कर लिया है। हालाँकि अभी भी यहाँ कुछ यूक्रेनियन स्टाफ काम कर रहे हैं, लेकिन अंडर रॉसएटम, जो कि रशिया की एटॉमिक एनर्जी कॉरपोरेशन है। वॉर के शुरुआत में सब कुछ शांत ही था, लेकिन अब इस वॉर का असर प्लांट पर भी हो रहा है। अगस्त 2022 में ही ऐसे दो इंसिडेंट्स हुए जिससे nuclear डिजास्टर का खतरा बहुत करीब लग रहा था। Ukraine और यूएस ने रशिया पे आरोप लगाया है Zaporizhzhia प्लांट को एक शील्ड की तरह यूज करने का, अटैक्स लॉन्च करने के लिए। रशिया ने इन सब आरोप को झूठा बताया है और उल्टा Ukraine पे आरोप लगाया है प्लांट पे गोलाबारी करने की, ताकि nuclear accident का जिम्मा रशिया पे डाल सके। कुछ दिन बाद Ukraine ने अपनी कहानी बदलकर यह भी कहा कि रशिया ही गोलीबारी कर रहा है प्लांट पे, ताकि उसे Ukraine ग्रिड से डिस्कनेक्ट करके क्रीमिया के पावर ग्रिड में कनेक्ट कर सके। 5 अगस्त को गोलाबारी के कारण एक इलेक्ट्रिकल स्विच बोर्ड डैमेज हो गया था, जिसके कारण पावर शटडाउन हो गया था। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने इस इंसिडेंट के बाद प्लांट सेफ्टी इंस्पेक्ट करने का सुझाव दिया था, लेकिन उसके लिए Ukraine और रशिया दोनों की सहमति जरूरी है। Ukraine ने परमिशन देने से मना कर दिया, यह कह के कि इंस्पेक्शन की सहमति देना रशिया के क्लेम को ऑन द प्लांट सही ठहराना होगा। 27 अगस्त को प्रेसिडेंट ऑफ Ukraine जेलेंस्की ने कहा, Europe faced the prospect of radiation disaster on Thursday when a Russian occupied nuclear plant was disconnected from Ukraine's power grid. इस डैमेज का कारण था आग, जिससे पहली बार ये nuclear plant Ukraine के नेशनल ग्रिड से डिस्कनेक्ट हो गया था। जेलेंस्की के हिसाब से कारण था रशियन गोलाबारी, वहीं रशियन गवर्नर के हिसाब से इस आग का कारण थी Ukraine मिलिट्री। ये ब्लेम गेम तो चलते ही रहने वाले हैं और कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। तो पॉलिटिक्स से हटकर अगर लॉजिकली देखा जाए तो ये कितना बड़ा खतरा है, ये ध्यान में रखते हुए कि Chernobyl रिएक्टर की कैपेसिटी थी करीब 3500 मेगावाट्स, लेकिन Zaporizhzhia की कैपेसिटी है 5700 मेगावाट्स, Chernobyl से 60% ज़्यादा। Chernobyl के केस में रिएक्टर एक्सप्लोजन के कारण रेडियो एक्टिव मटेरियल काफ़ी दूर तक फैल गया था, लेकिन Zaporizhzhia में रिएक्टर्स 10 मीटर यानी करीब 33 फीट कंक्रीट से प्रोटेक्टेड हैं, इसीलिए गोलाबारी से डायरेक्ट डैमेज की प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है। लेकिन 35 साल से ऊपर से चल रहे इस प्लांट के सारे spent nuclear fuel plant complex के स्टोरेज में ही रखे गए हैं। अगर वो डैमेज होते हैं तो रेडियो एक्टिव मटेरियल लीक वहां से भी हो सकता है। इसके साथ साथ nuclear रिएक्टर्स भी बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई डैमेज हुआ रिएक्टर के कूलिंग सिस्टम को किसी भी गोलाबारी से, तो रिएक्टर मेल्टडाउन और एक्सप्लोजन की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। लेकिन इस वर्स्ट केस सिनेरियो में भी इसके इफेक्ट्स वॉर जोन में ही सीमित रहेंगे और सिविलियंस के इफेक्ट होने के चांसेस कम हैं। तो इंटरनेशनल स्फीयर में इस मुद्दे को उठा के दोनों साइड्स क्या करने की कोशिश कर रही हैं। रशिया के लिए इससे दो फायदे देखे जा सकते हैं। वेस्टर्न कंट्रीज को डिस्करेज करना कि वो Ukraine की मिलिट्री को एड देने से पीछे हटें, साथ ही साथ डोमेस्टिक सपोर्ट भी उनको मिले खुद को nuclear plant के रक्षक के रोल में दिखा के। Ukraine के लिए ये इशू मौका है ग्लोबल कम्युनिटी से सिंपैथी प्राप्त करने का और रशिया पे और प्रेशर डालने का इस वॉर को अंत करने के लिए। आज तक सारे nuclear accidents Chernobyl, Fukushima, Three Mile Island peace के दौरान ही हुए हैं। पहली बार कोई nuclear plant वॉर के बीचों बीच फंसा है। Zaporizhzhia को बंद करना भी आसान नहीं, क्योंकि आने वाले सर्दी के मौसम में बिजली की डिमांड और बढ़ जाएगी। Nuclear प्लांट्स फॉसिल फ्यूल से बहुत कम ग्रीन हाउस गैसेस रिलीज करते हैं और इनके शटडाउन से क्लाइमेट चेंज पे भी काफ़ी बुरा असर पड़ेगा। अभी के हाल को देखते हुए Ukraine के एम्प्लॉइज मौका मिलते ही प्लांट छोड़कर भाग रहे हैं और इन हालात में नए रिक्रूट्स को लाना भी मुश्किल है, जिसके कारण प्लांट को चलाना और सेफली चलाना और कठिन होता जा रहा है रशिया के लिए। फ्यूचर में शायद ज़रूरत पड़े Ukraine और रशिया के साथ में मिलकर काम करने की, ताकि Chernobyl अपने बिगेस्ट Nuclear डिजास्टर के खिताब को कायम रख सके।